तो आज हम देखने वाले हैं कि दूद को फिटकरी से कैसे फाड़ना है आप फिटकरी से फाड़ कर दूद को कुछ भी बना सकते हैं पनीर, छेना, एनौल तो दूद को फिटकरी से फाड़ने के लिए यहां पे मैंने एक लिटर दूद ले लिया है इसे हम पहले पका लेंग हमें दूद को जादा नहीं पकाना है हिसाब से ही पकाना है पहला उबाल आए तब तक दूद को हम पकाएंगे तो यहाँ पर हमारा दूद जब तक पकता है तब तक हमें थोड़ी सी फिटकरी ले लेनी है इतनी और इसे अच्छे से क्रश करके जब तक हमारे दूद में उबाल ना है तो यहाँ पर हमारा दूद थोड़ा पकना स्टार्ट हो गया है तो अब हम दूद में उबाल आने तक का वेट करेंगे तो यहाँ पर दूद में उबाल आ चुका है अब हम गैस को बंद कर लेंगे और हमने जो फिटकरी का गोल तयार किया था उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके दूज में मिक्स करेंगे तो इसी तरह हमें चलाते रहना है गोल को मिलाकर अगर इतने पर आपका दूद नहीं फटता है तो आप फिटकरी की मात्रा थोड़ी जादा कर लीजे तो जब इस तरह ग्रीन के फॉर में दूद हमारा आ जाएगा तो मतलब वो अच्छे से फट चुका है इस तरह हमारा दू जा रहा है पटके